आज बड़ा खुशी का दिन हमको लग कि डेमोक्रसी की जीत हो गई, समिदान की जीत हो गई, सत्य में वो जहिते जो हमारा नैशनल सिंबॉल के निचे लिखा हुआ रहता है, वो उसका जीत आज हुआ है, इसलिए हम सारे लोग खुश हैं, शायद आप भी खुश होंगे, क्योंकि हमेशा ऐसा होता है, कि हमारी बाते कभी निगेटिव में ही जाते हैं, थोड़ा सा पॉजिटिव भी रहता है, तो सुप्रीम कोर्ट का फैसला उसके तहत, और मैं तहदिल से सुप्रीम कोर्ट का फैसले का स्वागत करता हूँ, अभी समिदान जिन्दा है, बाकी है, और नयाएं मिल सकता है, यह इसका एक बहुत बड़ा उधार्ण है, समिदान, लोकतंत्र और भारत के आम लोकों की यह जीत हो गई है, सिर्फ राहूल गांजी जी का जीत नहीं है, सारे भारत के जनता की जीत है, और डेमाकरसी की जीत है, और समिदान के वुसूलों की जीत है, इसी लिए एक बहुत बड़ा फाइदा देश के लोकों को हुआ है, जो एक व्यक्ति लड़ता है, सचाई के लिए, देश के हित के लिए, और देश को मजबूती लाने के लिए, देश के यवाओं के लिए, देश के, देश में जो महंगाई बढ़ रही है, महंगाई के खिलाब, जो व्यक्ति लड़ते लड़ते और लोकों को जागरत करते करते, कन्या कुमारी से लेकर कश्मीर तक, चार हजार किलो मेटर से भी ज़्यादा चल के, गरीबों से मिले, बच्चों से मिले, डॉक्टर, इंजिनियर, सभी लोकों से मिले, और आज मैं समस्ता हूँ, उन सब की दुआएं हमारे साथ है, इसलिए ये लोकों का जीत है, मैं ये कह सकता हूँ, और ये तो लोकतंत्र की जीत गुंजेगी, और राहूल गांदी जी को हटाने में, डिस्कॉलिफाई करने में सिर्फ चोवीस घंटे में सब कुछ हुआ, अब देखेंगे, अब कितने घंटे में उनको रिइंस्टेट करते हैं, क्योंकि डिस्कॉलिफाई करने के लिए तो उनको टाइम ही नहीं, आया जज्जमेंट गुजराद, ये तो दिल्ली का जज्जमेंट है, बहुत आस्ता है, नजदिक है बहुत ही, अब गुजराद से आया, जो ये था, उसको उन्होंने चोबिस घंटे लगा के उसमें सब डिस्कॉलिफाई करें, बागी सारी चीजे करें, बहार निकालें, सब कुछ हुआ, लेकिन दिल्ली के सुप्रीम कोर्ट और हमारा जो पार्लमेंट है, हार्ली ये सिर्फ किलो मिटरों पे है, तो वो तो हजार पान से छेसो किलो मिटर था, तो इसलिए मैं चाहता हूँ कि शायद रात में रिइनिस्टेट करते हैं, क्या अभी करते हैं, कितना वक्त लेते हैं, हम को अब देखना चाहिए, हम देखींगे और इंतजार करेंगे, अब इतना बड़ा इंतजार किए, तो यह जो बाकी उनके आर्डर का भी हम इंतजार करेंगे, और मोधी को, मोधी सरकार को, और BJP लोकों को थोड़ा, वो मन से मन में ही बोलते होंगे या बहार बोलने को थोड़ा कस्ट होता होगा लेकिन मैं उस पे टिपणी नहीं करना चाहता हूं क्योंकि अभी आगे हमारा लड़ाई जारी रहने वाला है तो इसलिए मैं इतना ही कहूंगा कि ए लोकों की जीतें वोटरों की जीतें और वाय और वाइनाड के लोग जीत से अब सब जगे यह अपनी जीत बना रहे हैं तो मैं ज्यादा न बोलते हैं बाकी के डीटेल में सिंग्वी साब बोलेंगे और चोदरी साब भी बोलेंगे और राउल गानी जी भी एक तो शब्द कहेंगे तो इतना कहें के मैं आपको यह कहूंगा कि आप भी हमारे साथ कभी-कभी खड़े होते हैं इसलिए आप सब को भी नमस्कार और दो शब्द कहने के लिए मैं उनसे शुक्रिया खरगे जी मैं राहूल जी से बुजारिश करूंगा क्योंकि वो हमारे बीच में मौजूद है वो कुछ शब्द आप से सामने रखें राहूल जी के बाद सिंग्वी साहब और अधीर रंजन जी प्रेस कांफरेंस करें थैंक यू खारगे जी आप सब का यहां बहुत-बहुत स्वागत आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों सचाई की जीत होती है मगर जो भी हो मेरा रास्ता तो कलियर है मुझे क्या करना है मेरा क्या काम है उसके बारे में मेरे दिमाग में बिल्कुल क्लारिटी है जिन लोगों ने हमारी मदद की और जनता ने जो प्यार और सपोर्ट दिया उसके लिए मैं बहुत-बहुत धानेवाद करता हूँ जिन लोगों दिमा में बहुत-धों से लिए विए भाहिता है